Hello students, welcome to Fundoo Tutor. I am Diksha, your science teacher, and today we are going to talk about what? Condensation and freezing. ये हमने कहाँ पे पढ़ा था? Under the effect of temperature. अगर हम Temperature को चेंज करेंगे तो क्या होगा? लास्ट टाइम हमने डिस्कस किया था कि मेल्टिंग होगी, बॉइलिंग होगी अगर हम Temperature को इंक्रीज कर रहे हैं। आज हम पढ़ेंगे अगर हम Temperature को डिक्रीज कर रहे हैं तो क्या इफेक्ट पड़ता है इस पर। आपके पास तीन states of matter है, सॉलिड है, liquid है और gas है। पहले हमने क्या किया था, सॉलिड को liquid में कन्वर्ट किया था, liquid को gas में कन्वर्ट किया था, उसको हीट देके, मतलब उसका Temperature इंक्रीज करके। ये रही हीट। अभी हम क्या करेंगे, उसका रिवर्स करने वाले हैं आज। जो प्रोसेस हमने पहले डिस्कस किए थे उसका आज रिवर्स होने वाला है। रिवर्स मतलब कि gas को हम liquid में कन्वर्ट करेंगे और liquid को सॉलिड में कन्वर्ट करेंगे। अच्छा, वो कैसे कन्वर्ट होगा? वो होगा Temperature कम करके, मतलब उनसे हीट लेके, उनको ठंडी देके, ठीक है, उनको कूलनेस देके, उनका दिमाग शांत करके कि बस जब आप एकदम से गुस्से में होते हो, एंगर में होते हो, तो आप क्या हो जाते हो, पागलों की तरह कुछ भी बोल रहे होते हो। जिसके कहते हैं ना, जिसके बस में उसका गुस्सा शांत हो जाए ना, जिसके बस में उसका एंगर है, तो वो तो सुखी बंदा है। क्यों? क्योंकि जब गुस्सा ही उसने कंट्रोल करना सीख लिया, फिर तो उसने ज़िंदगी कंट्रोल कर ली। तो हम पहले हमने क्या किया था, उनको और गुस्सा दिलाया था, बॉन्डिंग तोड़ी थी। अब हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, उनको कूलनेस दे रहे हैं। अगर उनमें बॉन्डिंग अच्छी नहीं भी है, हम उनको अच्छी अच्छी बातें करके, ठीक है, उनसे मेडिटेशन करवा के अच्छी अच्छी बातें हम क्या करेंगे, उनको कूल करेंगे, उनके दिमाग को शांत करेंगे, ताकि जो इतनी एनर्जी वो लेके बैठे हैं, जैसे gas के पार्टिकल्स की एनर्जी सबसे ज़्यादा है, इसकी थ्री के ई ले लो, इसकी टू के ई ले लो और इसकी के ई है। के ई क्या है? के ई क्या है? के ई काइनेटिक एनर्जी है। इसके पास के ई है, इसके पास टू के है, इसके पास थ्री के है। इसकी इतनी ज़्यादा जो पागलों की तरह ये फिर रहे हैं इसके पार्टिकल्स, उनको शांत करना है, यहाँ पे इनको शांत करना है और उसके बाद gas को liquid में और liquid को सॉलिड में कन्वर्ट कर देना है। बस छोटा सा काम है और ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। Condensation तो क्या होती है? Condensation होती है gas को liquid में कन्वर्ट करना। अगर हमारे पास वाटर वेपर्स हैं, उसको हम वाटर में कन्वर्ट करना, उसे हम बोलते हैं condensation. और ये मेरा सबसे ज़्यादा फेवरेट वाला फिनोमिना है। क्यों? क्योंकि मेरे दिमाग में ना हमेशा से ये क्वेश्चन रहता था कि जब हम, जब सर्दियाँ आ जाती हैं, ये हमेशा से बचपन में दिमाग में ये क्वेश्चन था, बट जब मुझे इसका आंसर मिला ना तो बहुत खुश हुई थी कि अच्छा इसकी वजह से ये फिनोमिना हो रहा है। तो क्या होता है, बचपन में क्या देखती थी, पहला फिनोमिना तो क्या है, अभी भी आप ऑब्जर्व कर सकते हो, फ्रिज से बॉटल निकालना, बॉटल निकालोगे, अभी ये तो फ्रिज से अभी नहीं निकाली हुई, बट अगर आप एकदम से फ्रिज से निकालोगे कुछ टाइम बाद आफ्टर फाइव टू टेन मिनट्स आप क्या ऑब्जर्व करोगे, यहाँ पे पानी आ जाएगा, ठीक है। तो अगर बहुत ही ज़्यादा ठंडा पानी है तो यहाँ पे पानी आ जाएगा। उसके पीछे क्या रीज़न है? condensation. जो हमारी कार होती है उस पर ना हम इस तरीके का हमें इफेक्ट नज़र आता है, इस तरीके का। जो कार्स होती हैं, विंडोज़ होती हैं, जो सर्दियाँ हो जाती हैं, विंटर्स आ जाती हैं, तो उन सब शीशे वगैरह पे हमें इस तरीके का इफेक्ट नज़र आना शुरू हो जाता है। और मेरे दिमाग में एक क्वेश्चन आता था कि ये पानी आखिरकार आया कहाँ से है, ये ये हमारी विंडो पे आके कैसे डिपॉजिट हो चुका है। तो उन सभी का आंसर क्या है? condensation. condensation क्या होती है उसको हम एक activity से समझते हैं। ये activity हमने यूट्यूब शॉर्ट्स पे भी परफॉर्म की हुई है, आप उस पर भी जाके देख सकते हो। बट अभी मैं आपको डायग्रामेटिकली इस activity के बारे में बताती हूँ हमने किया क्या है इस activity में। आपने क्या किया, ड्राइंग मेरी बहुत गंदी है, उस पर ध्यान नहीं देना, सिर्फ भावनाओं को समझना कि मैं कहना क्या चाहती हूँ। यहाँ पे मैं आर्ट्स की टीचर नहीं हूँ तो मुझे वैसे जज नहीं करना। तो आ, हमने ले लिया एक बीकर ले लिया, एक पतीला टाइप कुछ ले लिया, इस तरीके का मटका टाइप, आई होप सो ये मटका बन जाए, ठीक है। इस तरीके का कुछ हमने लिया और यहाँ से एक हमने होल टाइप का एक मतलब पाइप टाइप की एक चीज़ निकाली हुई है जहाँ से यहाँ का जो पानी है वो बाहर निकल जाएगा, ठीक है। इसके बीच में हमने पानी फिल कर दिया और नीचे से हमने जो अपना बर्नर है उसके थ्रू हमने हीट प्रोवाइड कर दी उसको। जब हमने इसके बीच में क्या फिल किया हुआ है, मैंने पानी फिल किया हुआ है, ठीक है, वाटर फिल किया हुआ था। तो वाटर जो है जब उसको हीट मिलेगी तो वो किस में कन्वर्ट होने वाला है, बॉइलिंग होगी, ठीक है। यहाँ पे कौन सा प्रोसेस होगा, बॉइलिंग होगी। और जो वाटर है ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, वाटर वेपर्स में कन्वर्ट हो जाएगा। यहाँ पे मैंने इसको सील किया हुआ है, यहाँ पे मैंने इसका ढक्कन लगा के रखा हुआ है, इसको बंद किया हुआ है। तो वाटर वेपर्स को तो जगह चाहिए कहीं से एस्केप करने की, क्योंकि वो तो गैस है, गैस क्या है पूरी आवारा टाइप की है, उसको क्या चाहिए, एस्केप करने का रूट चाहिए और वहाँ से भाग जाएगी वो, ऐसे प्यारी सी नहीं है, उसकी एनर्जी बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, जो वाटर वेपर्स हैं, जो पहले पानी था वो जब हीट की वजह से वेपर्स में कन्वर्ट हुआ, तो यहाँ पे जो वेपर्स हैं ना, यहाँ जो यहाँ पे वेपर्स बन रहे हैं, एक सेकेंड, यहाँ पे जो वेपर्स बनेंगे तो वो कहाँ से एस्केप हो जाएंगे, यहाँ से एस्केप होके बाहर आ जाएंगे, यहाँ से एस्केप होके ये बाहर आ गए। अगर मैंने पानी को शो करना है, मैं इस तरीके से यहाँ पे पानी शो कर देती हूँ और ये जो क्या है, ये तुम्हारे वेपर्स बाहर आ रहे हैं। तो मैंने बाहर एक और जुगाड़ लगा के रखा हुआ था, उस जुगाड़ में मैंने क्या किया था, एक ट्रे ले ली यहाँ पे, ट्रे ले ली, अभी ट्रे मुझे नहीं बनानी आती, ठीक है, तो बस ऐसे करके तुम समझ जाओ कि बस ये ट्रे है। तो यहाँ पे ट्रे पे मैंने क्या रखे हुए थे, आइस क्यूब्स रखे हुए थे बहुत सारे, पूरी प्लेट किससे भर दी मैंने, आइस क्यूब से भर दी। अभी आइस क्यूब्स क्या होते हैं, ठंडे होते हैं। जो आइस क्यूब्स हैं वो ठंडे हैं, तो उनकी वजह से ये जो स्टीम है ना जो यहाँ से निकली थी, जो वाटर वेपर्स हैं जो यहाँ से निकले थे, उनको क्या मिलेगी, ठंडी मिल जाएगी, उनको कूलनेस। मैंने बोला कि शांत हो जाओ, जो तुम इतने ज़्यादा फिर रहे हो, घूम रहे हो, ये लो अपने दिमाग को ठंडा करो थोड़ा सा। तो उनका क्या हो गया, दिमाग ठंडा हो गया। दिमाग ठंडा हो गया तो वो किस में कन्वर्ट हो जाएंगे, वाटर वेपर जो हैं वो किस में कन्वर्ट हो जाएंगे, अगेन liquid में कन्वर्ट हो जाएंगे, that is water में कन्वर्ट हो जाएंगे, जब उनको हम उनका Temperature कम कर देंगे, उनको कूलनेस दे देंगे। तो अभी उसको भी इकट्ठा करना, अगर आप नीचे कुछ भी नहीं रखोगे तो क्या होगा, ये बूंद बूंद बन के नीचे गिर जाएगा, ठीक है। लेकिन आपको उस पानी को वेस्ट नहीं करना, तो हम नीचे क्या करेंगे, एक बीकर रख देंगे। नीचे हमने क्या किया, एक बीकर रख दिया यहाँ पे। बीकर कितना गंदा बना है, ग्लास रख दो, बीकर रख दो, कुछ भी रख दो। तो यहाँ पे हमने एक बीकर रख दिया और ये जो बूंद बूंद करके जो पानी है यहाँ पे डिपॉजिट होना शुरू हो गया। तो यहाँ पे हुआ क्या है, पहले दो प्रोसेसेस हमने यहाँ पे समझे। यहाँ पे तो क्या हो रही है, ये तो बॉइलिंग हो रही है, ठीक है, यहाँ पे तो बॉइलिंग हो रही है, पानी किस में कन्वर्ट हो रहा है, वाटर वेपर्स में कन्वर्ट हो रहा है, या स्टीम बोल लो, इसमें कन्वर्ट हो रहा है। जब ये liquid gas में कन्वर्ट हो रहा है that is boiling. But यहाँ पे जो gas है, जो गैशियस फॉर्म में है, वो किस में कन्वर्ट हो रही है, liquid में कन्वर्ट हो रही है, और उसी को हम क्या बोलते हैं, condensation बोलते हैं। यहाँ पे हमने Temperature कम किया है, ये समझना कैसे कम किया है, आइस के थ्रू कम किया है। So this is the activity of condensation, जहाँ से आप इस चीज़ को समझ सकते हो। तो अभी हमारे जो क्वेश्चंस का आंसर था कि आखिरकार इस तरीके की चीज़ क्यों हमें नज़र आती है, उसके पीछे भी वही सेम रीज़न है, हमारा जो एटमॉस्फेयर है, ठीक है, समर्स में तो एटमॉस्फेयर जो है उसका Temperature ज़्यादा रहता है, बट जब विंटर्स आती हैं तो एटमॉस्फेयर का जो Temperature है वो कम हो जाएगा, एटमॉस्फेयर Temperature कम हो जाएगा। एटमॉस्फेयर Temperature जब कम होगा, जो हमारे एटमॉस्फेयर है ना, वहाँ पे वाटर वेपर्स प्रेजेंट होते ही होते हैं, वहाँ पे वाटर वेपर्स प्रेजेंट होते हैं। और क्यों प्रेजेंट होते हैं वो हम आने वाले टॉपिक्स में पढ़ेंगे, उसको प्रूव भी करेंगे कि आखिरकार क्यों होते हैं, किस प्रोसेस की वजह से प्रेजेंट होते हैं। अभी के लिए ये समझो कि वाटर वेपर्स प्रेजेंट होते हैं और उन वाटर वेपर्स को जब ठंडी मिल जाएगी, जब कूलनेस मिल जाएगी, दिमाग शांत करने वाली चीज़ मिल जाएगी, तो किस में कन्वर्ट हो जाएंगे, वाटर में कन्वर्ट हो जाएंगे। और वाटर है वो उड़ तो सकता नहीं है gas की तरह, उसको तो एक जगह चाहिए ना बैठने के लिए, उसको बहने के लिए भी कोई ना कोई जगह चाहिए, ठीक है। बहता तो पानी भी ये बह ही रहा है, यहाँ पे बूंदें ये बह रही हैं, लेकिन इनको कोई जगह चाहिए, कोई सरफेस चाहिए, तो क्या हो जाएगा, आपकी वॉल्स पे, वॉल्स पे नहीं, आपको वॉल्स पे इतना विजुअलाइज नहीं कर पाते, ठीक है, जो शीशे वगैरह होते हैं उस पर विजुअलाइजेशन ज़्यादा होती है इस चीज़ की।
तो same goes with that water bottle. आपने वाटर बॉटल को बाहर निकाला, जब आपने बाहर निकाला कि अंदर जो है काफ़ी ज़्यादा ठंडी थी, ठीक है, जो ये बॉटल है काफ़ी ज़्यादा ठंडी है, आपने एकदम से फ्रिज से इसे बाहर निकाला है। अभी बाहर क्या है, वाटर वेपर्स ऑलरेडी प्रेजेंट है जो अपने नॉर्मल एटमॉस्फेयर में थे। अभी because summers, तो समर में जो विंड, जो Temperature है वो एटमॉस्फेयर का इतना कम नहीं है, ठीक है, it's around like इतना Temperature नहीं है कि वो जो वाटर वेपर्स हैं वो liquid में कन्वर्ट हो जाएंगे। बट जब आपने इस बॉटल को बाहर निकाला जो काफ़ी ज़्यादा ठंडी है, तो इसकी वजह से उस वाटर वेपर को क्या मिली, कूलनेस मिली, और थोड़े बहुत जो वाटर वेपर्स हैं जिसको इत-, इतने सरफेस में जितने आ सकते हैं वो किस में कन्वर्ट हो गए, liquid में कन्वर्ट हो गए। तो यहाँ पे भी क्या हो रही है, condensation हो रही है। जिसने तो मेरा लास्ट वीडियो देखा हुआ है मेल्टिंग एंड बॉइलिंग वाला, वो तो इसको ईजिली बता देंगे। अभी यहाँ पे क्या है, condensation हो रही है। वहाँ पे हम क्या करते थे, हीट दे के उनको खुला छोड़ देते थे, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को तोड़ देते थे। यहाँ पे हमने क्या कराना है, उनकी दोस्ती करवानी है, उनमें बॉन्डिंग करवानी है। तो हम क्या करेंगे, उनका दिमाग शांत करेंगे। दिमाग शांत करने के लिए क्या करें, दोबारा दोबारा सेम चीज़ बोल रही हूँ, Temperature को कम कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, इनकी जो एनर्जी है, Temperature कम करने का मतलब ही यही है, it is directly related to kinetic energy, कि हमने इसकी एनर्जी को ही कम कर दिया। तो दिमाग में फालतू के इनके कीड़े नहीं घूम रहे थे कि अच्छा ये मेरे बारे में ये सोचती है, तभी एक दूसरे से दूर थे वो, अच्छा ये मेरे बारे में ये सोच, हमने वो चीज़ों को ही ख़त्म कर दिया कि accept your friends as it is, बस उनको एक्सेप्ट कर लो। तो एक्सेप्टेंस लेके आए हम, और उसके बाद क्या हो गई, उनमें अच्छी खासी दोस्ती होनी शुरू होगी। अभी फिर भी वो एक दूसरे के पास आ गए जैसे liquid स्टेट में होते हैं, ठीक है। उनके जो फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन है उसको स्ट्रॉन्ग कर दिया एज कंपेयर टू gas, उनकी दोस्ती को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर दिया हमने। Next is liquid to solid. काफ़ी ईजी, बहुत ज़्यादा ईजी, इसमें तो कुछ है ही पढ़ने वाला। ये तो Freezing इसका नाम है, सारा दिन आप यूज़ करते रहते हो इस चीज़ को। नहीं नहीं मुझे तो बर्फ़ ही चाहिए, मुझे तो कोल्ड ड्रिंक में बर्फ़ डाल के दो तभी पीऊँगा, नहीं तो मैं पीने नहीं वाला। ये होता है ना जिद हमारी, फिर गला ख़राब कर लेते हैं हम, ठीक है। तो Freezing तो घर में चलता ही रहता है, ठीक है। पानी लो और उसको फ्रीज़र में रखो और वो क्या हो गया, आइस बन गई, उसको क्या बोलते हैं, Freezing बोलते हैं। बहुत ईजी। उसमें क्या होता है, जैसे हमने gas के मॉलिक्यूल्स को इतनी ज़्यादा उनके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन इंक्रीज कर दी थी कि वो liquid में कन्वर्ट हो जाए, अभी हम liquid के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ऐसे इंक्रीज कर देंगे, कैसे, Temperature कम करेंगे, काइनेटिक एनर्जी कम हो जाएगी, उनकी एनर्जी कम हो जाएगी, तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। Force of attraction will increase, जो उनके स्पेस है बीच में वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। ये सारी चीज़ हमने kinetic molecular theory of matter के पढ़ी हुई है। सो, बच्चों आज के लिए सिर्फ इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन के बारे में। Thank you.